Friends, welcome to the world of knowledge AL-FATAH classes. तो हम लोग जैसे कि सीरीज़ कर रहे हैं क्लास ट्वेल्व के SBPD बुक का जितने भी इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव हैं सबको हम लोग देख रहे हैं और उनको याद करने का प्रयास कर रहे हैं। तो हम लोगों ने पिछले बार पहले CHAPTER-1 का यानी कि राष्ट्र निर्माण तथा उसकी समस्याओं का जितने भी इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव थे सबको हमने कर लिया था वीडियो के माध्यम से। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर पहले वो देख लेंगे। उसके बाद फिर CHAPTER-2 की तरफ हम लोग बढ़ते हैं, जिस चैप्टर का नाम है एक दलीय प्रभुत्व का दौर। तो इसके जितने भी इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव होंगे POLITICAL SCIENCE के, उसको हम लोग देखेंगे और याद करने का फिर से प्रयास करेंगे, ताकि अगर कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में आए तो हमसे ज़रा सा भी ना छूटे और उसका हम लोग आसानी के साथ हल कर लें उसको। तो आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर CHAPTER-2 के क्वेश्चन नंबर 1 के साथ। तो यहाँ से हमारा ये चैप्टर स्टार्ट होता है, CHAPTER-2 एक दल के प्रभुत्व का दौर। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, 1967 तक भारत में किस प्रकार की दलीय व्यवस्था थी? तो उससे पहले किस टाइप की दलीय व्यवस्था थी? तो एकल आधिपत्यशील आधिपत्यशाली दल व्यवस्था थी। क्वेश्चन नंबर 2 है हमारा, भारतीय राष्ट्र कांग्रेस ने किस प्रकार का समाजवाद अपनाया? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी यानी कि ब्रिटेन का लोकतांत्रिक समाजवाद। क्वेश्चन नंबर 3 है हमारा, किसने कहा कि स्वतंत्रता के बाद कांग्रेस मात्र पार्टी नहीं बल्कि वह सरकार, राज्य, यहाँ तक कि देश जैसी हो गई है? ये किसका कथन है? तो ये सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि स्टेनले कॉशनेक का ये कथन है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है हमारा, भारतीय राजनीतिक दलीय व्यवस्था को किस श्रेणी में रखा गया है? तो किस श्रेणी में रखा गया? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी है यानी कि बहुदलीय व्यवस्था में इसको रखा गया है। क्वेश्चन नंबर 5 है हमारा, क्वेश्चन नंबर 5, कांग्रेस के युवा तुर्कों में किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी यानी कि चंद्रशेखर को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 6 है हमारा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस नेता ने दो बार अपनी पार्टी तोड़ी तथा उसका पुनर्निर्माण किया? तो वो कौन थे? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी यानी कि इंदिरा गांधी थी वो। क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 है हमारा, 1967 के बाद कांग्रेस की आधिपत्यशाली स्थिति का पतन का कौन सा कारण नहीं था? तो कौन सा कारण नहीं था? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी है यानी कि समयानुकूल विचारधारा का ना होना। क्वेश्चन नंबर 8 है हमारा, भारत में कम्युनिस्ट पार्टी को सत्ता में आने का सर्वप्रथम अवसर कब मिला? तो कब मिला था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी यानी कि 1957 में दूसरा चुनाव जब हुआ था तब उनको क्या मिला था? मौका मिला था। पहला चुनाव जो हुआ था भारत में वो 1951 से 1952 तक चला था और दूसरा चुनाव कब हुआ था? उसके जस्ट 5 साल के बाद यानी कि 1957 में। क्वेश्चन नंबर 9 है हमारा, भारत को किस पार्टी को दक्षिणपंथी पार्टी की कोटि में रखा जाता है? तो किस पार्टी को? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि भारतीय जनता पार्टी, बीजेपी। बीजेपी पहले जनता पार्टी के नाम से थी, पहले जनता पार्टी के नाम से थी, यानी कि जेपी के नाम से थी, और उसके बाद फिर उन्होंने तीन साल के बाद उसने अपना नाम बदल दिया। उसके बाद फिर उन्होंने क्या कर दिया, अपना नाम बीजेपी कर दिया, यानी कि भारतीय जनता पार्टी कर दिया। क्वेश्चन नंबर टेन है हमारा, 1967 के चौथे चुनाव के बाद कांग्रेस के अधिपत्य के तेज़ी से पतन में किस तत्व ने प्रवर्तन भूमिका निभाई, प्रबल भूमिका निभाई? तो किस तत्व ने निभाई थी? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, यानी कि राजनीतिक दल बदल। क्वेश्चन नंबर इलेवन है हमारा, उन्नीस सौ इकहत्तर में बने महान गठबंधन का क्या ध्येय था? क्या ध्येय था? इसका सही आंसर है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि इंदिरा हटाओ। जितने भी अपोनेंट पार्टी सब थे उन्होंने क्या किया, एक गठबंधन बनाया जिसमें उनका नारा क्या रहता था, उनका एक ही मकसद था कि क्या, कि इंदिरा गांधी को हटाओ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है हमारा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने समाज के समाजवादी प्रतिमान के बारे में कब संकल्प लिया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 1955 के अवारी अधिवेशन में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है हमारा, भारत के प्रथम और गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन थे? तो गैर कांग्रेसी मतलब कांग्रेस के दल से ना होकर दूसरे दल के कौन थे, वो सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मोरारजी देसाई थे वो। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है हमारा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी है ए ओ ह्यूम। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस का स्थापना जो हुआ था वो 1885 में हुआ था। किसके द्वारा? ए ओ ह्यूम के द्वारा। ये क्वेश्चन आप याद रखेंगे ये बात। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है हमारा, कांग्रेस का विभाजन किस वर्ष हुआ अथवा कांग्रेस में प्रथम विभाजन किस वर्ष हुआ? इस टाइप से भी क्वेश्चन आ सकता है और इस टाइप से भी क्वेश्चन आ दिया। 2014 2019 में पूछा गया है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 1969 में ही कांग्रेस का पहला विभाजन हो गया था, कांग्रेस बढ़ गया था दो पंथी में। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है हमारा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? तो कब हुई? जैसा कि अभी आपको बताया गया कि 1885 में हुआ ए ओ ह्यूम के द्वारा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है हमारा, प्रथम आम चुनाव में निम्नलिखित में से किस प्रांत में कांग्रेस को पूर्ण बहुमत प्राप्त नहीं हुआ? तो वो कौन सा जगह था? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए, यानी कि उड़ीसा में उनको पूर्ण बहुमत से नहीं प्राप्त हुआ था, पूर्ण बहुमत नहीं प्राप्त हुआ था। क्वेश्चन नंबर एटीन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन है हमारा, क्वेश्चन नंबर एटीन, भारत की राष्ट्रपति प्रतिभा देवी सिंह पाटिल का क्रम में हिमाव में हिमाव से स्थान डैश तो क्या था, यहाँ पे मिसप्रिंट लग रहा है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, यानी कि तेरहवा। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है हमारा, धारा 370 का संबंध किस प्रदेश से है? तो ये जम्मू एंड कश्मीर से है, जिसको 2019 में हटा दिया गया है। अब अब 370 वहाँ धारा नहीं है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी हमारा, पाँच सूत्री कार्यक्रम की शुरुआत किसके द्वारा की गई? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी यानी कि संजय गांधी के द्वारा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, सीमांत गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी यानी कि खान अब्दुल गफ्फार खान को ही सीमांत गांधी के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? कौन सही सुमेलित नहीं? सोनिया गांधी कांग्रेस, ये तो सही है। मायावती बहुजन समाज पार्टी, ये भी, लालू प्रसाद राष्ट्रीय जनता दल, ये भी सही है। नीतीश कुमार भारतीय जनता पार्टी, ये ये जो कथन है ये गलत है, इसका सही आंसर यही वाला हो जाएगा, क्योंकि नीतीश कुमार जो है वो जदयू से हैं, ना कि बीजेपी से है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री हमारा, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? स्वतंत्र भारत जैसे बोल देगा तो हो जाएगा कौन? C Rajagopalachari. Question number twenty four है, भारत के प्रथम कानूनी मंत्री कौन थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि B R Ambedkar. Question number twenty five है, भारत में वर्तमान में कुल कितने राष्ट्रीय दल हैं? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी यानी कि आठ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, भारत में द्वितीय आम चुनाव कब हुआ? तो द्वितीय आम चुनाव कब हुआ था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी यानी कि नाइनटीन फिफ्टी सेवन में। अगर प्रथम पूछ देगा तब क्या हो जाएगा? नाइनटीन फिफ्टी वन से नाइनटीन फिफ्टी टू तक। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? तो शिक्षा मंत्री कौन थे? अबुल कलाम आज़ाद थे। Option B is correct answer. Question number twenty eight है, उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ सड़सठ तक भारत में किस राजनीतिक दल का प्रभुत्व रहा? तो किसका रहा था? तो कांग्रेस का ही रहा था। C answer is correct. Question number twenty nine है, स्वतंत्र भारत में प्रथम आम चुनाव कब हुआ? तो कब हुआ था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी यानी कि नाइनटीन फिफ्टी टू में। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, छब्बीस जनवरी हम मनाते हैं, हम मानते हैं, किस रूप में मानते हैं? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए यानी कि गणतंत्र दिवस के रूप में। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है हमारा, इस समय भारत में कौन सी दलीय व्यवस्था मौजूद है? तो इसका correct answer option number C यानी कि बहुदलीय व्यवस्था, मतलब एक से ज़्यादा दलें हैं यहाँ भी। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है हमारा, भारत में हुए उन्नीस सौ सड़सठ के आम चुनाव में किस राजनीतिक दल को बहुमत मिला? तो किसको मिला था? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी यानी कि जनता पार्टी। जैसा कि हम आपको बताएँ कि पहले उसका नाम जनता पार्टी था, जनता पार्टी यानी कि उन्नीस सौ सड़सठ में बना, लेकिन इसके कुछ तीन सालों के बाद इसका नाम बदल के क्या कर दिया गया? बीजेपी कर दिया गया, यानी कि नाइनटीन एट्टी में इसका नाम बदलकर भारतीय जनता पार्टी कर दिया गया। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री हमारा, राजनीतिक दलों को किस संवैधानिक संस्था द्वारा चुनाव चिन्ह आवंटित किया जाता है? तो किसके द्वारा? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर है यानी कि चुनाव आयोग के द्वारा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर की तरफ आते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है हमारा, जनता पार्टी की स्थापना कब हुई? जनता पार्टी की स्थापना option number A is correct यानी कि नाइनटीन सेवेंटी सेवन में। जब नाइनटीन एटी रहेगा तो इसका मतलब हो जाएगा बीजेपी की स्थापना। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, कांग्रेस में प्रथम विभाजन किस वर्ष हुआ? तो नाइनटीन सिक्सटी नाइन में देखा गया था। Option B is correct answer. Question number thirty six है, भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए यानी कि डॉक्टर एस राधा कृष्ण। अगर पहला उपराष्ट्रपति पूछ लेगा तब हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो कि बिहार के जिला, बिहार स्टेट से बिलोंग करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, भारत में कौन सी दलीय व्यवस्था मौजूद है? सही आंसर ऑप्शन नंबर सी यानी कि बहुदलीय व्यवस्था। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है हमारा, भारत का पहला उप प्रधानमंत्री कौन थे? पहले भारत में प्रधानमंत्री और उप प्रधानमंत्री भी होता था, लेकिन अब उस पद को हटा दिया गया, सिर्फ और सिर्फ अब प्रधानमंत्री होता है। और पहले पहले जब भारत आज़ाद हुआ था तब उप प्रधानमंत्री का भी पद था, लेकिन पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी है, यानी कि Sardar Vallabh Bhai Patel. Question number thirty nine है हमारा, भारत के किस राजनीतिक दल ने पृथक होने से 1935 से इकतालीस के मध्य भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अंदर रहते हुए कार्य किया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी यानी कि कम्युनिस्ट दल पहले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अंदर ही रहते थे और कार्य करते थे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, स्वतंत्रता के बाद कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी यानी कि Indira Gandhi. Question number forty one है, निम्न में से कौन सा एक राज्य नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, दिल्ली, क्योंकि एक यूनियन टेरिटरी है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी यानी कि Shri Krishna Singh. Question number forty three है, तेलुगु देशम किस राज्य का क्षेत्रीय दल है? तो किसका है ये? ये आंध्र प्रदेश से ही अलग हुआ है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, जनसंघ का संस्थापक कौन था? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी यानी कि Shyama Prasad Mukherjee. Question number forty five है, भारतीय जनता पार्टी किस दल का पुनर्गठन है? तो सही आंसर ऑप्शन नंबर ए यानी कि Bharatiya Jansangh. Question number forty six है, डी एम के किस राज्य का क्षेत्रीय दल है? तो ये तमिलनाडु का option D is correct answer. Question number forty seven है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, किस समिति की सिफारिश के आधार पर भारत में पहली और पंचायती राज संस्थाएं स्थापित की गई थी? तो किस समिति के द्वारा? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी यानी कि बलवंत राय मेहता समिति। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है, अठारह सौ पचासी में किस राजनीतिक दल की स्थापना की गई? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि Akhil Bharatiya Congress, Indian National Congress. Question number forty nine है, किस राजनीतिक दल ने एक देश एक संस्कृति एक राष्ट्र के विचार पर बल दिया है? तो किसने दिया है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर यानी कि भारतीय जन संघ ने दिया है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी की तरफ आते हैं और इस सेशन का हमारा ये लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है हमारा, अखिल भारतीय किसान कांग्रेस की स्थापना किसने की? तो किसने की थी? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी यानी कि चौधरी चरण सिंह ने की थी। तो यहाँ पर हमारा जितना भी CHAPTER-2 का इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव था SBPD का, वो सब हमने अभी याद कर लिया और पढ़ने का कोशिश किया है। आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए। इसके बाद जो चैप्टर आएगा वो CHAPTER-3 का आएगा और CHAPTER-1 का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तब तक अपना ख्याल रखें। Take care, bye.